Veg recipes में आज हम बनाने वाले हैं Chole. ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बन जाती है। इसे भटूरे या कुलचे के साथ सर्व किया जाता है। चावलों के साथ भी ये बहुत बढ़िया लगता है। इसे हम बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे। हमने यहाँ पर हमारा होममेड मसाला यूज़ किया है Chole का, तो आप उसकी रेसिपी भी चेकआउट कर सकते हो। तो यह है इसके ingredients. Chole बनाने के लिए हमने इक्वल क्वांटिटी में टमाटर और ऑनियंस लिए हैं। इन दोनों को हमने चॉप कर लिया है, फाइनली मिन्स कर लिया है। पेस्ट भी ले सकते हो आप। ये हमने चने तैयार किए हैं। इसको मैंने कैसे तैयार किया है ये मैं आगे रेसिपी में बताऊंगी। ये लिया है नमक, ये हमारा होममेड Chole masala है। होममेड अगर आप बनाओगे तो उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। आप बाज़ार से भी लेके आ सकते हो Chole masala या chana masala। अगर आपके पास Chole masala नहीं हो या Chole masala बनाने की सुविधा नहीं हो तो आप थोड़ा सा Garam masala भी डाल सकते हो या पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हो इक्वल क्वांटिटी में। ये हमने मिन्स Onion लिए है 1 cup. ये मैंने चॉप्ड Garlic लिए है, इसका पेस्ट भी बना सकते हो आप। और ली है हरी मिर्च एक बारीक कटी हुई, शक्कर ली है, इससे बहुत स्वीट और टैंगी टेस्ट आएगा। लाल मिर्ची पाउडर लिया है, Haldi ली है, जीरा लिया है और धनिया पाउडर लिया है। ये हमने Ghee लिया है, आप बटर में भी बना सकते हो, ऑयल में भी बना सकते हो। तो सबसे पहले हमने 1 cup चना भिगो दिया था ओवरनाइट। ये अभी थोड़े साइज़ में बड़े हो चुके हैं, सफ़ेद कलर के हैं। तो हमने इसे एक कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है। हम इसे बॉईल करेंगे। ओवरनाइट सोक करने से क्या होता है, बॉईल करने में आसानी होती है। अभी ये वाइट कलर के हैं, अब हम इसमें थोड़ा कलर चढ़ाएंगे। तो कलर के लिए लिया है हमने चाय पत्ती 1 tbsp. इसे हमने पानी में उबालना है। आप इस तरीके का डिप डिप वाले पैकेट का भी यूज़ कर सकते हो। आप जब प्रेशर कुकर में चने चढ़ा रहे हो तब आप उसके साथ ये पैकेट भी डाल दीजिएगा। कुछ लोग मसलिन के कपड़े में भी चाय पत्ती डाल के चने के साथ उबालने के लिए रखते हैं। तो हमारा चाय का पानी रेडी है। अब इसे हम छान लेंगे। हमारे प्रेशर कुकर में चने हैं, उसी में हमें छान रही हूँ इसे। थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला है, इससे क्या होगा, हमारे चने अच्छी तरीके से कुक होंगे। नमक डाल दिया है, इससे हमारे चने में अच्छा टेस्ट आएगा, वो ब्लेंड नहीं लगेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे।
चनों को हमने ओवरनाइट सोक किया था तो हमारा काम जल्दी से हो जाएगा। सात से आठ सीटी तक इसे प्रेशर कुक करेंगे। अब हमारा कुकर ठंडा हो गया है। प्रेशर रिलीज़ करके कुकर को खोलेंगे। कम से कम पानी डालिएगा जितने आपको पानी की ज़रूरत हो, क्योंकि इसमें भी बहुत न्यूट्रिशन होता है, पानी हमें डिस्कार्ड नहीं करना है। ये देखिए चना को मैंने प्रेस कर लिया है और कितने इजीली वो एकदम मैशी हो रहा है। छिलका अलग हो गया है और चनों पे अच्छा कलर भी आ गया है। बस इस तरीके के चने हमें चाहिए। अब हमारी सारी चीज़ें रेडी है। अब हम सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। सबसे पहले मैंने डाल दिया है घी। मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि आप तेल भी यूज़ कर सकते हो, बटर भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे अनियंस, जिसे हमने एकदम बारीक चॉप कर लिया था चॉपर में। आप भी इसी तरीके से कीजिएगा। आप पेस्ट भी डाल सकते हो, पर वो दरदरा टेक्सचर जो आता है chana masala में, वो बहुत बढ़िया लगता है। तो आप इसे फाइनली चॉप ही करिएगा। तो इसे हमें थोड़ा सा ब्राउन होने तक भुनना है। अभी ये लाइट ब्राउन कलर के हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। इन सबको हम अब अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसका कच्चापन हमें निकालना है। उसी के बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। इसे अच्छा टाइम दे के भुनिएगा। अब हमारे अनियंस ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे हमारा होममेड chana masala। आप ये बाज़ार से भी ला के इसमें डाल सकते हो, बहुत बढ़िया लगता है। आपको ये कहीं भी इजीली मिल जाएगा। आपके पास ये नहीं है तो आप थोड़ा सा Garam masala भी डाल सकते हो, या आपके पास वो भी नहीं है या मसाला बनाने की सुविधा नहीं है तो आप थोड़ा सा पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हो। उससे क्या होता है, सिर्फ हमारी सब्जी का टेस्ट एनहांस होता है, वो और बढ़िया लगती है। तो मैं इसी के लिए आपको बता रही हूँ कि आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इसमें हम डालेंगे मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे। अब हम chana masala को अच्छी तरीके से भून लेंगे। उसका कच्चापन भी निकलना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें मिन्स टमाटर, चॉप टमाटर। आप यहाँ पर टोमेटो की प्यूरी भी ले सकते हो। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। टमाटर का कच्चापन निकालना भी बहुत ज़रूरी है। इसे मैशी होने तक और पकने तक हम इसे अच्छी तरीके से पकाएंगे।
अब हमारे टमाटर, अदरक, लहसुन, प्याज और मसालों का कच्चापन निकल गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसको स्वीट और टैंगी बनाने के लिए हम शक्कर डालेंगे। अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसे। बस हमारी ग्रेवी रेडी है। अब हमें सिर्फ चना को ऐड करना है, जिसे हमने बॉईल करके रख दिया था थोड़ी देर पहले। चना को हमने उसके ब्राउन पानी के साथ ग्रेवी में डाल दिया है, क्योंकि हमें छोला ब्राउन कलर का चाहिए। ऑथेंटिक छोले जो होते हैं वो ब्राउन कलर के होते हैं। तो बस अभी हमें कुछ नहीं करना है, इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। हल्का हल्का छोलों को मैश करेंगे, इससे हमारी ग्रेवी और गाढ़ी होगी और क्रीमी होगी। ढक दे के इसे पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब आप देख सकते हो हमारे छोले रेडी है। इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम बराबर है। इसे थोड़ा थिक ही रखते हैं। इसे राइस के साथ, भटूरे के साथ, कुलचे के साथ आप खाइएगा, बनाइएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी। एंजॉय।